Hello grade 1. Today we will start our new chapter of Hindi. The name of the chapter is आम की कहानी। यह एक चित्रकथा है, यानी चित्रों के द्वारा कहानी को दर्शाया गया है। Now I will tell you about the story. Okay, let's start. कक्षा एक पाठ दो आम की कहानी। एक लड़की और कौवे ने पेड़ पर पका हुआ आम देखा। लड़की ने सोचा क्यों न यह आम तोड़ लिया जाए। लड़की ने अपने भाई को बुलाया और उसे वह आम दिखाया। लड़की के भाई ने अपनी गुलेल से उस पर निशाना साधा। पेड़ में बैठा कौवा सब ध्यान से देख रहा था। जैसे ही आम टूटा, कौवे ने आम लपक लिया और वह वहाँ से उड़ गया। यह सब देखकर दोनों भाई बहन बहुत उदास हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही कौवा उड़ते हुए आगे बढ़ता है, वह मधुमक्खियों के छत्ते से टकरा जाता है। मधुमक्खियां कौवे को डंक मारने लगती हैं। इससे कौवे के मुंह से आम छूटकर कौवे के घोंसले पर गिर जाता है। पेड़ में बैठी गिलहरियों ने जब आम घोंसले में देखा तो उनमें से एक गिलहरी वह आम उठा लेती है। गिलहरी के आम उठाने से कौवे के अंडे टूट जाते हैं और उन अंडों से कौवे के बच्चे काँव काँव का शोर मचाना शुरू कर देते हैं। इससे डरकर गिलहरी के हाथ में से आम छूट जाता है और आम नीचे बैठे आदमी के पगड़ी पर गिर जाता है। लड़की उस आम को उठा लेती है और उसका भाई अपनी गुलेल का कमाल देखकर खुश हो जाता है। So student, you have to learn this story at home. Okay, thank you.